Hey guys, welcome back to my channel Deepika Style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूं वो है ये Butter Masala Sweet Corn, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है, एकदम चटपटा लगता है, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे और आपको ये रेसिपी पसंद आए। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा कि मैंने किस तरीके से इसको बनाया है। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं Butter Masala Sweet Corn. अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।
तो Butter Masala Sweet Corn बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे corn लेना है, जिसको हम भुट्टा भी बोलते हैं। तो इसका पहले हम ये ऊपर का कवर निकाल देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे इसका ऊपर का कवर निकाल दिया है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप फ्रोज़न corn भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम इसको पहले बॉईल कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है, उसमें पानी डाला है। इतना पानी रखना है कि ये इसमें आराम से बॉईल हो जाए। तो चलिए फिर इसको हम बॉईल कर लेते हैं पहले। तो ये देखिए अभी ये corn बॉईल हो चुका है, भुट्टा अच्छे से बॉईल हो चुका है। तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो ये देखिए अभी ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब इसको जो दाने हैं उनको हम निकाल लेंगे और एक प्लेट में निकाल के रखते हैं। तो Butter Masala Sweet Corn बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ सामग्री ली है। तो यहाँ पे ये सबसे पहले मैंने यहाँ पे sweet corn लिए हैं जिनको हमने बॉईल कर लिया था। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एक ग्रीन चिली ली है जिसको बारीक बारीक चॉप कर लिया है। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने लिया है आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर। नेक्स्ट यहाँ पे है एक चम्मच नींबू का रस। नेक्स्ट यहाँ पे है एक चम्मच बटर। नेक्स्ट यहाँ पे हम लेते हैं आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और नमक लेते हैं। नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग लीजिएगा। तो ये सारी चीज़ें हम यूज़ करेंगे। Butter Masala Sweet Corn बनाने में हम यूज़ करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ धनिया पत्ती, जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। तो अभी sweet corn को मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र किया है। तो सारी चीज़ें हम इसमें ऐड करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर डाल देती हूँ लाल मिर्च पाउडर और उसके बाद हम डालेंगे चाट मसाला पाउडर। इसके बाद हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग लीजिएगा। Then इसके बाद हम इसमें डालेंगे बटर। तो एक चम्मच बटर लिया है मैंने, तो इसको हम ऐड करेंगे। अब नेक्स्ट हम डालेंगे इसमें नींबू का रस और नींबू का रस डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें हम डाल देंगे ग्रीन चिली जो हमने यूज़ की थी और साथ ही साथ हम इसमें धनिया पत्ती भी ऐड करेंगे तो चॉप करके रखी हुई थी। और इसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसको एक सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं।
तो ये देखिए यहाँ पे एक सर्विंग बाउल में निकाल लिया है मैंने और इसमें एक चम्मच भी डाल देती हूँ खाने के लिए। दिखने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है, यम्मी सा, और खाने में तो और ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे और आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है ये रेसिपी। और बच्चों को भी ये बहुत पसंद आएगा Butter Masala Sweet Corn. खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी यम्मी सा है ये, खट्टा मीठा सा। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। और अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या अदर कोई एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।